सीर के बाल जढ़ना तूटना गिरना इन सारी समस्याओं को ठीक करने का काम ये करता है आज कल गंजापन की समस्या बहुत ज़्यादा देखा गया है कम उम्र से लेकर अधिक उम्र के लोगों का जो बाल है वो कांटिन्यू जढ़ना तूटना और एक तरीके से सीर के बीच साइड में बाल उनके जढ़ जाते हैं तो इन सारी समस्याओं को ठीक करने का काम ये करता है और इस सल्यूसन का उप्योग किस परकार की दिक्कत बालों में किस परकार की समस्या रहती है या फिर बालों से related कौन कौन सा रोग में क्या समस्या, बालों से related क्या तकलीफ रहता है, तब दॉक्टर के द्वारा यह advice किया जाता है, Hair loss की समस्या को ठीक करने के लिए, और इसका upio, किस परकार से, बालों से related समस्यामें दॉक्टर करने के लिए देते हैं, इसको लगाना कैसे होता है, एक दिन में कितनी बार लगाया जाता है, ये लोशन कौन लगा सकता है, अपने बालों में कौन नहीं लगा सकता है, इसके बारे में आज हम आपको पूरा डेटेल से हिंदी में जानकारी बताएंगे. आजकल आपने देखा होगा कि बहुत कम उमर के लोगों का जो बाल होता है, वो सिर से जढ़ने लगता है. बाल जढ़ने का कारण काई कारण हो सकता है. जीसे कि अगर आप अलग-अलग तरीके का तेल defendine infections के बालों में अलग-अलग परकार के तेल लगाते हैं, तो उसके वो भी जढ़ने लगते हैं इसके और भी कारड होता है जैसे कि हम बता सकते हैं आपको बहुत लोगों में ऐसा देखा गया है कि वो एक एक हफ़ता दो दो हफ़ता तक अपने बालों में एक एक महीना तक ना कोई तेल लगाते हैं ना कोई शंपू लगाते हैं तो उसकी वज़ा से भी कई बार उनके सिर के जो बाल होते हैं वो जढ़ने लगते हैं इसके सिवा और भी कारड होते हैं जिसके वज़ा से जो उनके सिर के बाल होते हैं वो जढ़ने लगते हैं आपने देखा होगा न सीरमे बाल में पहीं ज़ेंगे देखतें होगा, बहुत के बाल में सीर में तो उपने लाइए प्रकषिर में व्मीच, अफिर। करते हैं या फिर अपने बालों को जाड़ते हैं या अपने बालों को सही करते हैं तो उस समय भी उनको बाल तूटने का काफी ज़्यादा दिखाई देता होगा उनको पता भी रहता है कि हमारे जो सिर के बाल है वो तूट रहे हैं तो इस कारण से भी बालों का तूटना आग्जा हो जाते हैं। बहुत ऐसा लगता है ना कि 20-15 साल या फिर 28 साल के उमर में उनने पूरे जो सीर के बाल होते हैं वो एक परकार से जहर जाते हैं, तो इक परकार से इन सारी समस्याओं को ठीक करने का काम ये लोशन करता है इस लोशन को लगाना कैसे होता है आज हम आपको इसके बारे में बताएंगे जैसे कि आप ये लोशन जब भी लगाएं तो इसके अंदर एक ड्राफ होता है अगर ड्राफ होता है तो ड्राफ आप लेके आप अपने सीर के साइड में जहां भी आपको गंज में आप एक से दो बार डॉक्टर के द्वारा ये जो लोशन है लगाने के लिए सिर में बताया जाता है अगर ये लोशन आप अधिक लगाएंगे आपने सिर में तो आपके सिर में हम बता सकते हैं जो साइड इफेक्ट हो सकता है एक परकार से हम कह सकते हैं कि वहाँ पर आप आपको अजीब तरीके से एक तरीके से खुजली के जैसा भी महसूस हो सकता है इसके सिवा आपके सिर में एक तरह कैसे दर्द की समस्या भी हो सकती है, अगर आप डॉक्टर जितना बताया है उतना आप ये लोशन नहीं लगाएंगे अगर overdose की मातरा में लगाएंगे तो आपके सीर में दर्द की समस्या हो सकता है इसके सिवा आपको और कोई side effect देखने को मिले तो तुरंत अपने डॉक्टर या फार्मासिष्ट के पास अब जाएं तुरंत जो ये लोशन है आप बंद करते हैं और दॉक्टर या फार्मासिष्ट से आप तुरंत समपरक करें ये लोशन गंजे पन की समस्या को ठीक करता है अगर आपके बाल बहुत ज़्यादा तूटते हैं तो जो बाल आपके तूट रहे हैं वो बालों को एक तरीके से मजबूती देने का काम करता है आपके बालों को ए जो लोशन है एक परकार से ठीक करने का काम करता है, आपके बालों को मजबूती बनाता है, आपके बालों को एक तरीके से फुल केर करके ये जो लोशन है ठीक करने का काम ये करता है, ये लोशन डाक्टर के द्वारा जढ़ते हुए बाल को तूटते हुए बाल को ठीक करने का काम यह lotion करता है, इसके अंदर एक drop होता है, उस drop के माद्याम से आप वो drop में आप भर के फिर आप अपने सिर में जहां पर आपको गंजापन की समस्या या फिर बाल ज़ड़ने की समस्या है, तो वहां पर आप drop के बाल बहुत ज़्यादा जड़ते हैं, तो एक बार अपने डॉक्टर या फार्मासिस्ट के पास आप जाएं, आप अपनी दिक्कत परेशानी बताएं, उसके बाद में कोई भी लोशन, कोई भी किरीम, कोई भी तिल उपियोग करें, कभी भी आप कोई भी मेट्सिन, कोई भी लोशन, कोई भी किरीम, खुद से उपियोग ना करें,